Hello everyone, welcome to our math class. और आज की हमारी क्लास जो है वो class 6 से 8 तक सभी बच्चों के लिए है। और जो टॉपिक है आज का वो है हमारा संख्याओं पर संक्रियाएं एवं गुणधर्म। यानी कि चार तरह की जो हमारी संख्याएं होती हैं, प्राकृतिक, पूर्ण, पूर्णांक, परिमेय, जो एट्थ क्लास तक हैं, उसके जो गुणधर्म हैं, कौन-कौन से प्रगुण उनमें यूज होते हैं, आज हम उन प्रगुणों के बारे में बात करेंगे। तीन प्रगुणों के बारे में आज बात करेंगे और बाकी दूसरी video में। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं, क्योंकि थोड़ा टॉपिक लंबा है तो video ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो प्रगुण है वो है संवरक प्रगुण। संवरक प्रगुण क्या होता है? संवरक प्रगुण मैंने एक टेबल बना रखी है, काफ़ी मेहनत करके मैंने ये बनाई है। संवरक प्रगुण चार तरह का होगा, जोड़ का होगा, घटाने का होगा, गुणा का होगा, भाग, भाग का होगा। और मैंने चारों तरह की संख्याओं पर इन्हें बता रखा है। यानी कि प्राकृतिक संख्याओं के लिए भी चार होंगे, पूर्ण संख्याओं के लिए भी चार हैं, पूर्णांक के लिए भी हैं और परिमेय के लिए भी हैं। ठीक है, अब ये संवरक प्रगुण होता क्या है उसकी बात करते हैं। संवरक प्रगुण का मतलब यह है, अगर प्राकृतिक संख्याओं के लिए बात करेंगे तो संवरक प्रगुण होता है कि प्राकृतिक संख्या में अगर प्राकृतिक संख्या जोड़ेंगे, योग के लिए बात कर रहा हूँ तो योग का मतलब जोड़ होता है, तो अगर प्राकृतिक में प्राकृतिक जोड़ेंगे तो उत्तर प्राकृतिक आना चाहिए, तो वो हमारा संवरक प्रगुण उस चीज़ पर लागू होगा, वरना नहीं होगा। ये हर, हर एक, अ, संख्या पर लागू नहीं होता, जिन पर लागू हो रहा है मैंने राइट का निशान लगा रखा है, जिन पर नहीं हो रहा उन पर गलत का निशान लगा रखा है। समझना आपको है, मैंने सब पहले से लिख रखा है, तो मैं आपको समझाऊंगा, आप केवल समझते रहें। तो प्राकृतिक संख्याओं के लिए संवरक प्रगुण कब लागू होगा? जब प्राकृतिक और प्राकृतिक का जोड़ प्राकृतिक आ जाए। ऐसे पूर्ण और पूर्ण का जोड़ अगर पूर्ण आ गया तो समझ लो वो संवरक प्रगुण लागू होता है उस पर। पूर्णांक और पूर्णांक का जोड़ अगर पूर्णांक आ जाएगा तो वो उस पर भी लागू होता है। परिमेय संख्या और परिमेय संख्या को जोड़ने पर अगर परिमेय संख्या ही आए तो समझ ली संवरक प्रगुण परिमेय संख्या पर लागू होता है। इसी तरह से अंतर के लिए है, अगर प्राकृतिक संख्या और प्राकृतिक संख्या का अंतर करें और प्राकृतिक संख्या ही आ जाए तो संवरक प्रगुण समझ लीजिए अंतर के लिए प्राकृतिक संख्या पर लागू होता है। ऐसी प्राकृतिक संख्या और प्राकृतिक संख्या की गुणा करें और प्राकृतिक संख्या जब कोई सी भी प्राकृतिक संख्या, इसका मतलब ये नहीं एक दो के लिए आ गया किसी के लिए नहीं आया, हर एक किसी के लिए आना चाहिए। तो अगर प्राकृतिक और प्राकृतिक गुणा करके प्राकृतिक ही आ जाए तो गुणा पर वो संवरक प्रगुण प्राकृतिक संख्याओं के लिए लागू होता है। इसी तरह से पूरी टेबल है। ठीक है, भाग के लिए भी है कि मान लो पूर्ण संख्या में पूर्ण संख्या का भाग करके अगर हमें पूर्ण संख्या ही मिल रही है तो वो समझ लीजिए संवरक प्रगुण भाग के लिए पूर्ण संख्या पर लागू होता है।
अब मैं आपको समझाता हूँ ये लागू होता कैसे, किस किस पर और किस पर नहीं। सबसे पहले इस पर बात करते हैं प्राकृतिक संख्या <clears throat> योग के लिए, ठीक। तो योग के लिए मैंने बताया अगर प्राकृतिक संख्या में प्राकृतिक संख्या जोड़ें और वो प्राकृतिक संख्या ही आ जाए तो वो संवरक प्रगुण इस पर लागू होता है। तो मैंने दो प्रा-, प्राकृतिक संख्या ले रखी हैं, पहली दो और दूसरी तीन, दोनों को जोड़ा तो क्या आ गया पाँच। ये भी प्राकृतिक है, ये भी प्राकृतिक है और उत्तर जो आया वो भी प्राकृतिक आया। राइट का निशान लग गया, मतलब ये बात इस पर लागू हो गई है। दूसरा है नौ प्लस दस बराबर उन्नीस, यानी कि प्राकृतिक संख्या में <clears throat> मैंने प्राकृतिक संख्या जोड़ी और प्राकृतिक संख्या ही उत्तर आ गया, तो ये हमारी इस पर भी लागू होती है। प्राकृतिक संख्या आपको पता ही होगी, एक से लेके जो भी गिनती होती है एक दो तीन चार, वो सारी प्राकृतिक संख्या होती हैं। सबसे पहले प्राकृतिक संख्या पे ही बात कर लेंगे। अब आ जाइए अंतर। अगर प्राकृतिक संख्या में से प्राकृतिक संख्या को घटाएंगे तो प्राकृतिक संख्या ही आनी चाहिए। ये मैंने उदाहरण ले रखा है, बारह में से चार घटाया आठ आया, ये भी प्राकृतिक है, ये भी प्राकृतिक है, ये भी प्राकृतिक है। सौ में से नब्बे घटाया दस आया, दोनों राइट के निशान लग रहे हैं, मतलब ये दोनों हमारी इस कंडीशन को पूरा कर रही हैं। पर अगर हम दस में से अठारह घटाते हैं, क्योंकि दस भी प्राकृतिक है, इसमें ये नहीं कि बड़े में से छोटा घटाया जाएगा, छोटे में से भी बड़ा घटा सकते हैं। तो अगर हम दस में से अठारह घटाते हैं तो उत्तर आता है माइनस के आठ, और ये हमारा प्राकृतिक संख्या नहीं होता क्योंकि ये एक पूर्णांक है। तो प्राकृतिक में से हमने प्राकृतिक अगर घटाया है तो प्राकृतिक ही ज़रूरी नहीं आया, यहाँ आ गया पर यहाँ नहीं आया। मैंने कहा हर बार आना चाहिए, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर कट्टम लगा रखा, मतलब संवरक प्रगुण अंतर के लिए प्राकृतिक संख्या पर लागू नहीं होता। समझ में आ गया आपको। गुणा के लिए प्राकृतिक संख्या में प्राकृतिक संख्या की गुणा करेंगे तो प्राकृतिक संख्या आना चाहिए। तो मैंने दो उदाहरण ले रखे हैं, सात और पाँच, पैंतीस आ रहा है, दस और ग्यारह, एक सौ दस आ रहा है, दोनों प्राकृतिक संख्याएं आ रही हैं, इस पर ये लागू होता है। भाग के लिए प्राकृतिक संख्या में प्राकृतिक संख्या का भाग करने पर प्राकृतिक संख्या ही आनी चाहिए। देखते हैं, छः में भाग करेंगे दो का, आ गया तीन, यहाँ पर तो लागू हो रहा है क्योंकि प्राकृतिक में प्राकृतिक का भाग किया प्राकृतिक आ रहा है। पर यदि हम आठ में पाँच का भाग करेंगे तो आठ बटे पाँच आ रहा है, और ये प्राकृतिक संख्या ना होकर कैसी संख्या है, ये परिमेय संख्या है, तो इस पर ये लागू नहीं होता है। तो संवरक प्रगुण जो है वो योग और गुणा के लिए तो लागू होता है प्राकृतिक संख्याओं के लिए, और अंतर और भाग के लिए लागू नहीं होता है। समझ में आपको आ गया होगा। अब आ जाइए पूर्ण संख्याओं के लिए।
पूर्ण संख्या के लिए क्या है कि जिस तरह से प्राकृतिक के लिए था वैसे पूर्ण के लिए। अगर हम पूर्ण में पूर्ण को जोड़ के अगर पूर्ण संख्या ही आ रही है तो वो लागू हो जाएगा। तो उदाहरण है जीरो और एक, जीरो पूर्ण संख्या कहाँ शुरू होती है? जीरो से, ठीक, प्राकृतिक एक से। तो जीरो में एक जोड़ा एक आ गया, मतलब पूर्ण में हमने पूर्ण जोड़ा और पूर्ण आ गया। ऐसी नौ में दस जोड़ा उन्नीस आ गया, मतलब पूर्ण में हमने पूर्ण जोड़ा और पूर्ण आ गया, तो ये इस पर लागू हो रहा है। इसी तरह से पूर्ण संख्या में से पूर्ण घटाने पर अगर पूर्ण संख्या ही आ जाए तो वो लागू होता है, यानी कि आठ में सात गया एक आ गया। लेकिन दस में से पंद्रह घटाए, जैसे ऊपर वाली संख्या में बड़े में से छोटा तो घटाने पर आ रहा है, पर छोटे में से बड़ा घटाने पर पूर्ण नहीं आकर वो क्या आता है? पूर्णांक। तो मैं यहाँ कट्टम लगा रखा है मैंने और फिर पूरे पे कट्टम लगा दिया, मतलब ये इस पर लागू नहीं होता। गुणा की बारी आती है, पूर्ण में पूर्ण की गुणा करेंगे तो पूर्ण आ रहा है और पूर्ण में पूर्ण की गुणा करने पर पूर्ण ही आ रहा है, इस पर लागू हो रहा है। अब आ जाइए भाग की बारी। अठारह में छः का भाग करेंगे तीन आ गया, मतलब पूर्ण संख्या में पूर्ण संख्या का भाग करा पूर्ण आ गया। यहाँ तक तो समझ में आ रहा है, लागू हो रहा है। लेकिन अगर हम उदाहरण बदल दें, अगर हम नौ ले लें और दो का भाग करें तो नौ बटे दो, या सात ले लें जीरो का भाग करें अनंत, ये अनंत का निशान है, मतलब तब लागू नहीं हो रहा है, तो मतलब ये लागू नहीं हो रहा है। ऐसा नहीं एक पर लागू हो रहा दो पर नहीं हो रहा तो हो जाएगा, नहीं, सब पर होना चाहिए, जैसे ये सब पर होता है। कोई सी भी उदाहरण ले लो तो इस पर भी लागू नहीं हो रहा है। तो पूर्ण संख्या भी अंतर में और भाग में संवरक प्रगुण में लागू नहीं होती है, ठीक है, और योग और गुणा में लागू होता है। अब आ जाइए पूर्णांक की बारी। पूर्णांक क्या होते हैं? धनात्मक और ऋणात्मक मिला के पूर्णांक होते हैं, माइनस की संख्या है, प्लस की संख्या है और जीरो। तो इसी तरह से पूर्णांक में चेक करेंगे, पहले योग के लिए चेक करेंगे। योग के लिए क्या है, पूर्णांक में अगर हम पूर्णांक जोड़ेंगे तो पूर्णांक आना चाहिए, जैसे ऊपर है। तो मैंने दो पूर्णांक ले लिए हैं, पहला पूर्णांक तीन है, दूसरा पूर्णांक माइनस के दो है, दोनों को जोड़ा प्लस का एक आ गया। ऐसे ही मैंने दूसरा उदाहरण लिया है, पहला पूर्णांक माइनस के साथ लिया, दूसरा माइनस के तीन लिया, माइनस के दस, ये भी एक पूर्णांक है। मतलब अगर पूर्णांक में पूर्णांक जोड़ा है तो पूर्णांक ही आया है, तो इस पर ये लागू होता है। ऐसी अंतर के लिए पूर्णांक में से पूर्णांक घटाएंगे तो पूर्णांक आना चाहिए। तो मैंने माइनस के आठ लिया है पहला पूर्णांक, दूसरा ही माइनस के आठ लिया, जीरो आना, जीरो भी एक पूर्णांक होता है। माइनस के सात में से माइनस के आठ गया, माइनस के पंद्रह, ये भी एक पूर्णांक है, यानी कि पूर्णांक पर लागू ये हो रहा है, इन दोनों पर लागू अंतर में नहीं हुआ था। तीसरा है पूर्णांक में पूर्णांक की गुणा करके पूर्णांक आना चाहिए, चेक करते हैं। माइनस के तीन एक पूर्णांक ले लिया मैंने ऋणात्मक, एक धनात्मक ले लिया, उत्तर माइनस के बारह, माइनस के बारह भी क्या है, एक पूर्णांक ही है, सही बैठ रहा है यहाँ तक हमारा। माइनस के दो में दस की गुणा करेंगे माइनस के तो प्लस के बीस आएगा, ये भी पूर्णांक है, ये भी पूर्णांक है और ये भी पूर्णांक है, तो गुणा भी इस पर लागू होती है। अब भाग चेक करते हैं, यदि हम दो पूर्णांकों के उदाहरण लें, प्रगुण हमारा ये कहता है कि अगर हम पूर्णांक में पूर्णांक का भाग करें तो उत्तर पूर्णांक आना चाहिए। तो हमने माइनस अठारह लिया एक पूर्णांक, एक माइनस छः, इन दोनों का भाग करेंगे तो छः तिया अठारह कट जाएगा, माइनस से माइनस कट जाएगा, तीन आएगा, ये पूर्णांक है। इन दो, इन उदाहरणों के साथ तो ये लागू होता है, पर अगर हम अपनी संख्याएं बदल दें, उदाहरण बदल दें, अगर हम सोलह ले लें और माइनस के पाँच ले लें तो इसका भाग जाएगा ही नहीं, इसमें ये बटे में ही रह जाएगा और ये एक प्राकृतिक संख्या है, आनी चाहिए पूर्णांक, तो ये इस पर लागू नहीं होता, ये लग रहा है कट्टम। तो इसी तरह से हम कह सकते हैं कि पूर्णांकों के लिए संवरक प्रगुण जोड़ में लागू होता है, गुणा में लागू होता है, घटाने में भी लागू होता है, केवल भाग में लागू नहीं होता। अब आ जाइए परिमेय संख्या। परिमेय संख्या क्या होती है? जो कि अंश बटे हर के रूप में होती है, पी बटे क्यू के रूप में, और उनमें नीचे वाली संख्या जीरो नहीं होनी चाहिए, माइनस की भी हो सकती है, प्लस की। ठीक, तो सबसे पहले योग के लिए चेक करते हैं कि परिमेय में अगर परिमेय जोड़ेंगे तो क्या परिमेय ही आता है? जी हाँ, मैंने दो एक उदाहरण ले रखा है, दो बटे पाँच में अगर मैंने सात बटे पाँच जोड़ा तो नौ बटे पाँच आया। आप और कोई भी उदाहरण लेके चेक कर सकते हैं, ये प्रगुण इस पर लागू होगा। ऐसी अंतर के लिए चेक करेंगे, अगर परिमेय में परिमेय का माइनस करेंगे तो परिमेय आना चाहिए। <clears throat> सात बटे बारह में से नौ बटे बारह घटाए माइनस के दो बटे बारह, ये भी एक परिमेय संख्या ही होती है माइनस में, तो ये भी इस पर लागू होता है। आप कुछ भी उदाहरण ले सकते हैं, जरूर नहीं मैंने उदाहरण लिया है। परिमेय में परिमेय की गुणा करेंगे तो परिमेय आना चाहिए। माइनस के तीन बटे चार में माइनस के नौ बटे पाँच की गुणा करेंगे तो आ गया सत्ताईस बटे बीस। ये भी एक परिमेय संख्या है, ये भी एक परिमेय संख्या है, ये भी एक परिमेय संख्या है, तो ये इस पर लागू होता है। अब भाग के लिए कीजिए, क्योंकि भाग किसी पर भी लागू नहीं हुआ है, क्या परिमेय संख्या पर लागू होगा देखते हैं। माइनस के नौ बटे पाँच मैंने पहला लिया, अठारह बटे दस मैंने दूसरी संख्या ली, और फिर मैंने जब इनका भाग करके देखा तो ये माइनस के एक आया। ये भी क्या है, एक परिमेय संख्या होती है, क्योंकि हम इसे एक बटे एक लिख सकते हैं। कोई से भी उदाहरण ले लीजिए, वो परिमेय संख्या आएगी ही, तो भाग के लिए भी ये हमारा लागू होता है। ठीक, लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक बात बता देता हूँ कि जो भाग के लिए परिमेय संख्या का जो संवरक प्रगुण है वो एक ही कंडीशन पर लागू नहीं होता, अगर दोनों में से कोई सी भी एक परिमेय संख्या हमारी जीरो हो जाएगी। क्योंकि अगर उदाहरण ले लें हम, मैं यहाँ पे लग के दिखा देता हूँ, अगर मैं माइनस के नौ बटे पाँच एक परिमेय संख्या ले लूँ और दूसरी ले लूँ मैं जीरो, तो जब इसे सॉल्व करेंगे तो उत्तर आ जाएगा अनंत, और अनंत हमारी एक परिमेय संख्या नहीं होती। तो ये हमारा जो संवरक प्रगुण है भाग के लिए, वो जीरो को छोड़ के बाकी सबके लिए लागू होता है।
तो यहाँ पे जीरो के अलावा लिखना हमारा ज़रूरी है। चाहो तो ये लागू होगा ही नहीं अगर <clears throat> मानेंगे तो, वरना जीरो को छोड़ के बाकी सभी के लिए ये लागू होता है। ठीक है, तो मैंने आपको संवरक प्रगुण बताया है सभी के लिए, प्राकृतिक संख्याओं के लिए, पूर्ण के लिए, पूर्णांक के लिए, परिमेय के लिए, योग का, अंतर का, गुणा का, भाग का। केवल आपको इस परिमेय संख्या वाले भाग पर ध्यान देना है। इसके लिए अलग-अलग किताबों में अलग-अलग चीज़ें लिखी हुई हैं। किसी में लिखा हुआ है कि ये लागू ही नहीं होता, किसी में लिखा हुआ लागू होता है केवल जीरो के अलावा। तो मैंने उसी तरह से आपको बता दिया है, अब जैसे चाहें वैसे मान सकते हैं। मैंने उदाहरण भी दे दिया है, ये बिना ज़ीरो वाला उदाहरण है, ये लागू हो रहा है, ये ज़ीरो लेके उदाहरण है और ये लागू नहीं हो रहा है। ठीक है, अब हम दूसरा प्रगुण समझते हैं। हमारा दूसरा जो प्रगुण है वो है संख्याओं का क्रम विनिमय प्रगुण। ये संवरक प्रगुण से थोड़ा आसान पड़ेगा आपको समझने में। ठीक है, इसे समझते हैं। ये भी इस तरीके से प्राकृतिक, पूर्ण, पूर्णांक, परिमेय, योग, अंतर, गुणा, भाग। अब ये जो क्रम विनिमय प्रगुण है ये क्या होता है? क्रम विनिमय का मतलब है क्रम बदलना, यानी कि अगर एक, एक बार प्राकृतिक संख्या इस तरीके इस रूप में है ए प्लस बी, तो दूसरी बार बी प्लस ए, तो क्या वो बराबर आएंगी? यदि बराबर आएंगी तो वो नियम लागू होगा, वरना नहीं होगा। जैसे योग के लिए ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए आना चाहिए, अंतर के लिए ए माइनस बी बराबर बी माइनस ए आना चाहिए, गुणा के लिए भी इस तरीके से क्रम बदल जाता है और भाग के लिए भी। ठीक, आइए अब देखते हैं ये आता है या नहीं। तो सबसे पहले मैंने <clears throat> दो प्राकृतिक संख्या ली है, एक संख्या तीन है और एक संख्या छः। अगर मैंने इन दोनों को जोड़ा तो नौ आ गया। अगर मैं इनके क्रम बदल दूं, यानी कि छः को इधर लिख दूं, तीन को इधर लिख दूं, फिर जोड़ूं तो भी कितना आ रहा है नौ। यानी कि योग के लिए kram vinimay niyam प्राकृतिक संख्याओं पर लागू होता है। अंतर के लिए देखते हैं, A minus B, B minus A. सात और पाँच मैंने दो उदाहरण दे रखे हैं, सात में से पाँच घटाया, फिर क्रम बदल के भी मैंने घटाया। इधर आ रहा है दो, इधर आ रहा है माइनस के दो, तो ये दोनों बराबर नहीं है, तो ये लागू इस पर नहीं होगा। तीसरा है तीन गुणा पाँच, पाँच गुणा तीन, यानी कि दोनों की गुणा करी गई है, क्रम बदल दिए है मैंने। दोनों तरफ से कितना आएगा, बराबर आएगा, राइट का निशान, मतलब ये इस पर लागू हो रहा है। और भाग के लिए ए माइनस ए भागित बी, बी भागित ए, तो पाँच में तीन का भाग करेंगे, तीन में पाँच का भाग करेंगे, यानी कि पाँच बटे तीन, तीन बटे पाँच, ये बराबर नहीं है, यानी कि ये इस पर लागू नहीं होता। तो क्रम विनिमय जो नियम है प्राकृतिक संख्याओं के लिए केवल योग और गुणा पर लागू होता है, भाग पर लागू नहीं होता। इसी तरह से पूर्ण संख्याओं के लिए ही है। अब मैंने सेम संख्याओं का उदाहरण लेके समझाया ताकि आपको समझना आसान रहेगा।
सबसे पहले चेक करते हैं योग के लिए, ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए आना चाहिए। दो उदाहरण लिए मैंने, जीरो और दस, दोनों पूर्ण संख्याएं हैं। फिर मैंने क्रम बदल दिए हैं, इधर दोनों तरफ दोनों पक्षों को मैंने जोड़ा है, दस दस आया है तो ये इस पर लागू होता है। फिर मैंने माइनस किया है दोनों को, जीरो माइनस दस, दस माइनस जीरो, क्रम बदल के, क्योंकि अंतर के लिए निकाल रहे हैं। एक तरफ आएगा माइनस दस, एक तरफ प्लस के दस, दोनों बराबर नहीं है, यानी कि ये इस पर लागू नहीं होता, ये बराबर आना चाहिए। फिर गुणा में देखते हैं, ए गुणा बी, बी गुणा ए, जीरो गुणा दस, दस गुणा जीरो, जीरो जीरो आ रहा है, तो ये इस पर लागू हो रहा है। भाग में देखते हैं, ए भागित बी, बी भागित ए, जीरो में दस का भाग करेंगे और फिर दस में जीरो का, क्रम बदलना है। जब जीरो में किसी भी संख्या का भाग करते हैं तो वो जीरो आता है, और जब जीरो से किसी संख्या में भाग करते हैं तो वो अनंत आता है। तो ये इस पर लागू नहीं हो रहा क्योंकि ये दोनों अलग अलग आ रहे हैं। तो जैसे प्राकृतिक संख्याओं के लिए वैसे पूर्ण संख्याओं के लिए kram vinimay niyam केवल योग और गुणा के लिए लागू होता है, अंतर के लिए लागू नहीं होता। अब आ जाइए पूर्णांक पे। पूर्णांकों के लिए क्या है, दो पूर्णांक मैंने ले लिए हैं। <clears throat> नियम वही लगेगा, A plus B is equal to B plus A आना चाहिए। तो माइनस के चार और माइनस के आठ मैंने दो उदाहरण लिए हैं, और तो मैंने एक बार इन दोनों को जोड़ा, माइनस के चार प्लस माइनस आठ, फिर मैंने इनका क्रम बदल दिया इस तरफ, दोनों तरफ जोड़ के माइनस बारह माइनस बारह ही आ रहा है, मतलब ये इस पर लागू होता है। फिर मैंने अगर इनको घटाया गया है क्रम बदल के इनका, तो इधर क्रम बदल के घटाने पर प्लस के चार आया है, इधर आया माइनस के चार, तो ये इस पर लागू नहीं होता क्योंकि दोनों तरफ बराबर आना चाहिए। पूर्णांकों का जोड़ घटाना आपको आना चाहिए करना। फिर मैंने इसके बाद गुणा करी गई है इनकी क्रम बदल के, दोनों तरफ बत्तीस बत्तीस आया है, तो ये इस पर लागू होता है। फिर अगर भाग किया गया है तो एक तरफ तो एक बटे दो आया और एक तरफ दो आया है, मतलब ये लागू इस पर नहीं होता। तो हमारा kram vinimay niyam भी पूर्णांक के लिए केवल जोड़ और गुणा पर ही लागू होता है। अब आ जाइए परिमेय संख्या पर। परिमेय संख्या भी हमने दो उदाहरण लिए हैं, दो बटे तीन और माइनस के दस बटे तीन, इन्हीं दो उदाहरणों से सारे समझाए गए हैं। तो पहले इन्हें जोड़ा गया है क्रम बदल के, तो दोनों तरफ माइनस के आठ बटे तीन माइनस के आठ बटे तीन आएगा, तो ये इस पर लागू होता है। फिर जब इन्हें घटाया गया है तो ये माइनस माइनस प्लस हो गए हैं, दोनों तरफ घटा के एक तरफ तो आया बारह बटा तीन, दूसरी तरफ आया माइनस के बारह बटे तीन, तो ये दोनों बराबर नहीं है, तो ये इस पर लागू नहीं होता। फिर जब हमने गुणा की गई है इनकी, तो ये दोनों तरफ की संख्याएं बराबर आ रही हैं, माइनस के बीस बटे नौ माइनस के बीस बटे नौ, तो ये इस पर लागू होता है। और फिर जब हम इनका भाग कर रहे हैं तो जब दो बटे तीन भागित माइनस के दस बटे तीन, और जब हमने इसका क्रम बदल के भाग किया है तो ये आपस में जब मैंने पूरा सॉल्व करा है इनका तो ये आया माइनस के एक बटे पाँच और पाँच, जो कि बराबर नहीं है, तो ये इस पर लागू नहीं होता। तो इससे निष्कर्ष क्या निकलता है आप वो समझें। मेन चीज़ जो निष्कर्ष है वो आपके दिमाग में बैठनी चाहिए कि जब kram vinimay niyam जो है किसी इन चारों संख्याओं में केवल योग और गुणा पर लागू होता है, भाग पर लागू नहीं होता। तो आपको दिमाग में केवल ये लिख समझना है कि जब हम किसी भी संख्या, दो संख्याओं को जोड़ें या गुणा करें तो उनके क्रम पे हमें कोई ध्यान नहीं देना है। कि हम तीन गुणा पाँच लिख लें या पाँच गुणा तीन तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अंतर और भाग में हमें ध्यान देना है कि हम तीन माइनस पाँच और पाँच माइनस तीन बराबर नहीं लिख सकते, दस भागे दो, दो भागे दस बराबर नहीं है, जो है वही लिखा जाएगा, पर योग और अंतर में हम इसे लिख सकते हैं। तो दो नियम हमने आज पढ़ा दिए, एक संवरक और एक क्रम विनिमय। अब हम एक नियम और पढ़ेंगे आज, और वो है संख्याओं का वितरण प्रगुण। संख्याओं का वितरण प्रगुण क्या होता है? संख्याओं का वितरण प्रगुण केवल दो ही उस पर होता है, एक तो योग का और एक अंतर का। इसमें क्या है, इस ब्रैकेट्स का यूज होता है, यानी कि क्या है वितरण प्रगुण, मैं आपको बता देता हूँ। वितरण का मतलब होता है बांटना, मतलब ए गुणा बी प्लस सी, ये हमारी तीन अगर संख्याएं हैं तो अगर हम ए को इन दोनों में बांट दें और बीच में प्लस लगा दें तो दोनों साइडें हमारी बराबर आती हैं। अगर ये दोनों साइडें बराबर आ रही हैं तो ये नियम उस पर लागू होता है, वरना नहीं होता है। यानी कि ए गुणा बी प्लस सी को हम लिखेंगे ए गुणा बी प्लस ए गुणा सी। ऐसी अंतर के लिए है क्योंकि यहाँ माइनस है, ए गुणा बी माइनस सी, तो इसे हम लिखेंगे ए गुणा बी और माइनस ए गुणा सी। अब चारों संख्याओं पर हम इसे चेक करेंगे कि ये सही बैठता है या नहीं बैठता है। तो उदाहरण मैंने इसके लिए रखा है चार, पाँच और छः, प्राकृतिक संख्या है, तीनों प्राकृतिक संख्या मैंने ले ली। मैंने ए की जगह चार लिखा, बी की जगह पाँच, सी की जगह छः। फिर ऐसे ही मैंने यहाँ पे ए की जगह चार गुणा बी की जगह पाँच, ए की जगह चार, सी की जगह छः, बीच में प्लस। इसमें क्या करेंगे, पहले ब्रैकेट वाली संख्याओं को जोड़ के फिर चार में गुणा करेंगे। इसमें क्या करेंगे, पहले संख्याओं की गुणा करेंगे और फिर जोड़ेंगे। दोनों तरफ जब सॉल्व किया हमने तो दोनों तरफ चवालीस चवालीस आ रहा है, तो हमारा ये जो है प्राकृतिक संख्याओं के लिए योग का वितरण प्रगुण लागू हो रहा है। अंतर में देखेंगे संख्या मैंने उदाहरण वही सेम रखे हैं, चार, पाँच और छः। तो चार गुणा पाँच माइनस छः तो यहाँ आएगा, यहाँ आएगा चार गुणा पाँच और माइनस चार गुणा छः। यहाँ पहले इसी की तरह करेंगे, पहले ब्रैकेट्स में माइनस करेंगे फिर चार की गुणा, यहाँ पहले गुणा करी गई है और फिर माइनस। दोनों तरफ दोनों तरफ बराबर आया है हमारा माइनस चार माइनस चार, तो अंतर का वितरण प्रगुण प्राकृतिक संख्याओं पर लागू होता है।
अब आती है पूर्ण संख्याओं की बारी। पूर्ण संख्याओं में वितरण प्रगुण तो यही रहेगा। मैंने उदाहरण कौन कौन से लिए हैं, एक संख्या दो ली है, एक जीरो, एक पाँच, आप कोई सी भी ले सकते हैं, ये इसी तरह से होगा। तो जब हमने दो गुणा जीरो प्लस पाँच और फिर यहाँ पे दो गुणा जीरो प्लस दो गुणा पाँच, ये संख्याओं के मान वही लिखे जाएंगे जो इस तरफ हैं। यहाँ पहले ब्रैकेट्स की संख्या जोड़ी, फिर दो से गुणा करी दस आया, यहाँ पे पहले गुणा करके फिर जोड़ा तो भी दस आया, तो ये इस पर लागू होता है। ऐसी अंतर के लिए है, ए की जगह दो, बी की जगह जीरो, सी की जगह पाँच, वो यहाँ हमने रखा। यहाँ पहले ब्रैकेट्स में माइनस किया फिर गुणा की, यहाँ पहले गुणा की फिर माइनस किया, दोनों तरफ बराबर आया है तो ये इस पर लागू होता है। पूर्णांक के लिए क्या है, ए गुणा बी प्लस सी नियम वही रहेगा। उदाहरण हमने तीन पूर्णांकों कौन कौन से लिए हैं, माइनस के दो, माइनस के तीन और चार, वो हमने यहाँ पर रखे, वही हमने यहाँ पर रखे। और जब हमने इसे हल किया दोनों तरफ तो दोनों तरफ कैसा आएगा, बराबर आएगा। इसी तरह से अंतर के लिए भी यही उदाहरण लिया हमने, माइनस के दो गुणा माइनस तीन माइनस चार, ब्रैकेट्स को पहले सॉल्व किया फिर गुणा की चौदह आया, ऐसे यहाँ गुणा करके सॉल्व किया चौदह आया, इस पर यह लागू होता है। और परिमेय संख्याओं के लिए तीन उदाहरण लिए हमने, पाँच बटे सात, छः बटे सात और ग्यारह बटे सात। हमने वो लिए हैं जिनके हर बराबर है ताकि समझने में आसानी रहे आपको। जब हमने इसे सॉल्व किया, पहले ब्रैकेट्स के अंदर किया तो ग्यारह और से सत्रह बटे सात गुणा की तो पचासी बटे उनचास आ गया। हमने यहाँ पहले गुणा की है तीस बटे उनचास, पचपन बटे उनचास और फिर हमने इन्हें जोड़ा है तो ये इस पर हो गया। ऐसी अंतर के लिए हमने निकाल दिया है माइनस के पच्चीस बटे उनचास, माइनस पच्चीस बटे उनचास दोनों तरफ आ जाएगा। तो आपको इसे एज ए सूत्र की तरह याद रखना है, ए गुणा B plus C is equal to A गुणा B plus A plus C. इसके आधार पर हम सवाल हैं वो हम अगली video में भी सिखाएंगे आपको कि इस प्रगुण का यूज करके सवालों को कैसे आसान किया जाता है, सॉल्व करने में आसानी के लिए इस वाले प्रगुण का उपयोग किया जाता है। तो आज हमने आपको तीन प्रगुण बताए हैं, कौन-कौन से मैं आपको एक बार दोबारा दिखा देता हूँ। पहला है संवरक प्रगुण। संवरक का मतलब होता है प्राकृतिक हो, पूर्ण हो, पूर्णांक हो या फिर परिमेय हो, उन्हें आपस में जोड़ने पर वही संख्या लौट के आ जाए जोड़ घटाने गुणा भाग में, तो वो होता है संवरक प्रगुण। क्रम विनिमय प्रगुण क्या होता है कि संख्याओं का क्रम बदलने पर भी अगर वही संख्या सेम रहती, दोनों तरफ उत्तर सेम आता है, तो वो हमारा क्रम विनिमय प्रगुण है। और तीसरा हमने वितरण प्रगुण बताया ही है आपको कि किसी संख्या का योग में और अंतर में वितरण प्रगुण इस प्रकार है। ठीक है, आज की video में इतना ही। अगली video में हम अभी एक दो प्रगुण और बचे हैं उनके बारे में बात करेंगे। धन्यवाद।